अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में इस घंटी वाले बटन को भी दबा दीजिए।
नमस्कार मित्रों, आप सभी को जय मौर्यवंश, जय श्री चंद्रगुप्त मौर्यवंश। आज हम आपको बताने वाले हैं, जी हाँ, थोड़ा लेट ये वीडियो हो गया है। चौथा पार्ट जो है चंद्रगुप्त मौर्य जी के जीवनी का चौदहवां भाग मैं आज बताऊंगा आप लोगों को, ध्यान से सुनिएगा। आइए जानते हैं चंद्रगुप्त मौर्य जी के गौरवपूर्ण इतिहास का चौदहवां भाग। पिछले भाग में हमने आपको बताया था राजमाता मुरा देवी और आचार्य चाणक्य जी की बात विमर्श वार्तालाप। चलिए इसके आगे की जानकारी मैं आपको बताता हूँ। भोजन तैयार हो गया। चंद्रगुप्त मौर्य जी भी गौशाला साफ करके आ गए। महारानी को आज बहुत दिनों बाद अपने हाथ से भोजन कराने का अवसर मिला। इसके पूर्व गुरुदेव कभी-कभी अपने पिता के साथ महारानी के मायके गए थे। इनके पिता महारानी के बचपन के नाम मुरा के स्थान पर शिवा रखकर विवाह भी करवाए थे। गुरुदेव को अपूर्व तृप्ति मिली। चंद्रगुप्त मौर्य ने भी भोजन किया। गुरुदेव चलने को तैयार हो गए। माँ ने चंद्रगुप्त मौर्य की ओर देखते हुए कहा, बेटा, गुरुदेव तुम्हें अपने साथ तक्षशिला ले जाना चाहते हैं। चंद्रगुप्त मौर्य जी ने कहा, जी हाँ, वहाँ मुझे क्या करना होगा माँ? यानी चंद्रगुप्त मौर्य जी ने जिज्ञासा से कहा। माँ ने कहा, वहाँ गुरुकुल है, तुम्हें शिक्षा मिलेगी। चंद्रगुप्त मौर्य ने फिर पूछा, कौन सी शिक्षा, शस्त्रों का या शास्त्रों का? माँ ने कहा, दोनों। ऐसा है तब तो ठीक है, अन्यथा कोरा पंडित बनकर क्या करूँगा? चंद्रगुप्त मौर्य ने बड़ी स्पष्टता से कहा। आचार्य चाणक्य विष्णुगुप्त मौर्य गुरुदेव को कुछ हंसी आ गई। वहाँ तो राजकुमारों को भी उनकी आवश्यकता अनुसार शिक्षा दी जाती है, माँ ने समझाते हुए कहा। भोजन, वस्त्र, रहने की जगह सब तक्षशिला गुरुकुल की ओर से मिलता है। चंद्रगुप्त मौर्य, तो ठीक है माँ, जैसा तुम कहो। क्या तुम्हारे बिना मैं जी सकूंगी वत्स? ऐसा माँ ने कहा। चंद्रगुप्त मौर्य ने फिर कहा, माँ, मृत्यु का ठिकाना मतलब मृत्यु का क्या ठिकाना है? मेरे रहते क्या तुम नहीं मरोगी? पर कैसे देखूंगी तुम कैसे हो? देखो माँ, इन छोटी बातों की चिंता व्यर्थ है, चिंता करना व्यर्थ है। यहाँ गाय चराकर जीने से वहाँ शास्त्रों का अध्ययन करते क्या मर जाना अच्छा नहीं होगा? वहाँ खुले मैदान में तलवार, भाले, बाण चलाना सीख जाऊंगा और उसके बाद तुम पर कोई आंख ना उठा सकेगा।
ईश्वर तुम्हें सफल बनावे, मैं तुम्हें और क्या दे सकती हूँ। दोनों नदी नाले जंगल खेत और मैदान लांघते तक्षशिला पहुँच गए। मित्रों, यह था आज का चौदहवा भाग। आज के लिए बस इतना ही। आगे की जानकारी आपको पंद्रहवें भाग में बताऊंगा। बने रहिए आप हमारे साथ। यह जानकारी आपको विश्व मौर्य परिषद संस्था और मौर्य शासक परिवार चैनल द्वारा बताई जा रही है एवं प्रस्तुत किया जा रहा है। जय श्री चंद्रगुप्त मौर्य, जय श्री बिंदुसार मौर्य, जय विश्व मौर्य परिषद, जय अखंड भारतवर्ष, जय जय मातृशक्ति, जय नारी शक्ति, जय हिंद, वंदे मातरम। बहुत बहुत धन्यवाद मित्रों, आप लोगों ने बहुत ध्यानपूर्वक सुना, इसके लिए हृदय से आभार आपका। एक बार फिर से सभी को सत्यमेव जयते, जय जय भारत, जय मौर्यवंश अखंड भारत, जय हिंद, वंदे मातरम, जय श्री राम, जय बुद्धाय, जय श्री महाकाल मौर्य।